पेश है अजीत कौर्दी स्वैजीवनी खाना बदोश्ता चोथा अध्याए हादसियां दा हुजूम आवाज मनप्रीत सहोता। एस आतम कथा दे पहले तिन हिसे सुनन वास्ते उत्ते दित्ता लिंक क्लिक कर सकते हो। हादसियां दे हुजूम विच्चों सब्तों पहला मैं तो अनुएक नहायत मासूम हादसे दी गल सुनांदी हां। छोटा ते मासूम पर चिन्नात्मक। सब्तों पहला इना चवाँ संगीन जुर्मा दे गुनाहां दा इकबाल कर दी हां। नल जीना, तणके जीना, खुद्दारी नल जीना ते बाकी दुनिया दियां कदरा कीमता नाल जे मन हुगारा ना परे ता समझाता ना करना। एहो जे गुनागार नू परे चोराहे विच सूली चड़ना पेंदाए। उनिसो बहत्तर दा आद सी दिल्ली विच एक इंटरनाशनल तजारती मेले दी त्यारी हो रही सी एशिया 72। बहत साल पेला USIS विच कम कर दे एक बहत अजीज दोस्त हरबंस सिंग नूर ते उना दी बेगम अबान दी अगवाई विच एक तजारत दा मैगजीन शुरू कीता सी रूपी ट्रेड। ए मैगजीन हिंदोस्तान ते पूरभी योरोप दे सोशिलिस्ट मुलकां विचकार होनवाली तिजारत दे बारे पूरी वाकफियत देंदाए। थोड़े जै साला मगरों कामर्स मिनिस्ट्री ने इन्हों अपना छोटा मुटा स्पोक्समैन वी मन लेया। इस विच एक असलो नवी गल में ए शुरू कीती सी के हर परचा किसे एक खास मुलक नाल होनवाली तिजारत दे बारे पूरी वाकफियत देंदा सी ते ओ परचा दो जबाना विच छपदा सी अंग्रेजी विच ते ओस मुलक दी जबान विच ए तजरबा इना नमा सी ते इ इना फाइदे मंद क्योंके यॉरॉप दे मुलकां विच अंग्रेजी कोई विरला बंदाई जान दाए हिंदोस्तानी चीजां दे खरीदारा नाल उना दे जबान विच ही गल करनी बहुत फाइदे मंद सी सो ए तजरबा इना फाइदे मंद साबत होया के पूर्भी अब दे मुलकां विच होण वाले इंटरनेशनल तिजारती मेलियां वास्ते कॉमर्स मिनिस्ट्री रूपी ट्रेड दियां कापियां खरीद के उना मेलियां ते जान लग पई ते ओ थे ओ कापियां सरकारी पब्लिसिटी मिटेरियल दे रूप विच हिंदोस्तानी माल दे पूरे हिंदोस्तान विच ए अपनी किसम दा एक को एक पर चाए। जदो मैं 57 स्टेटानू खत लिख दिते के जे तुसी अपना पबलिसिटी मिटेरियल अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच ते रशियन विच छपवाना हुवे, ता साधियां स्पेशलाइज़ सर्विसेज हाजर ने। ओ हस्पताल विचे, पर ठेरो मैं पता कर देना। उधे पिये ने क्या। हस्पताल फोन करके उने पुछे आते मैंनू क्या, ता उनू हस्पताल विची बुला रहे ने। बड़ी शायस्तगी नालो मेरे नाल तुर्प्या। मिश्रा ने क्या। तुसां बड़ी तकलीफ कीती, दिलियों आये यो। मैंनू बड़ा अफसोसे मैं इथे हस्पताल विच प्यां। नहीं, तुसी सगवां राम करो। राम ता हुंदा रहेगा, तुसी दिलियों आये यो। फिर उन्हें अपने पीए नू किया के जिना जिना अफसरांदा इस मेले नाल ते मेले दी पबलिसिटी नाल तालुक सी, सब दी मीटिंग बुला लवे, उथे हस्पताल दे कमरे विच ही शामी तिन बजे। मैं नू पुच्छा के स्टेट गेस्ट हाउस विच ठेरना पसंद करांगी, मैं क्या तुसी फिकर ना करो, मेरे नान के इसे शेर ने। तिन वजे तक मैं वेली सां, सितारयां दी साजिश तो अनू पता हिये, वो उस विड़े पूरे सिहरते सी, क्या लाया, चलो फिर सेकर सेकरेटेरियेट जान दीया, ते पंजाब सरकार नू जड़ी चिठी पे जी सी, ओधी खोज खबर लें दीया, पंजाब सरकार दे किसे दफ्तर विच मैं किसे नू नहीं सा जान दी, सिर्फ एक ना थोड़ा जा याद सी, हर बंच सिंग सानी, शायद कदे किसे कहानी दी त रीफ दा खात आया सी इस बंदे वल्लों, जा किस तरा बस ए ना जहन विच कायम सी, इंक्वाइरी तों पता लगा के सानी बड़े एहम ओदे ते ब्राज माने, ग्यानी जैल सिंग दा खास सेकरेटेरिये, सानी कोल पहुंची, ओधे द्वाले लोकां दी पीड सी, ग्यानी इस चिठी दी कॉपी वखाई, पुछया इस चिठी नाल कौन डील कार रहाए, उन्हे क्या स्पेशल सेकरेटेरी कुल चले जाओ, नाल उन्हे मिन्नू कमरेदा रा समझा देता, स्पेशल सेकरेटेरी दा नासी बागला, बड़ा शाइस्ता बंदा जापया, उन्ज भी IAS लगा, जही ने काफी, सो मिल के तसल्ली होई, जाके दस्या के चिठी दे बारे जो भी फैसला होया होवे ओ पता करना आई या, क्योंके हर्याना सरकार ने एक स्पेशल पॉब्लिकेशन मेरे कुलों बन मौन दा फैसला कर ले आए, इस करके सोच दियां के पंजाब दीवी आले ही हो जावे, ता इकको चंडिगर शेयर विच दोहां कमा ले ओना सौखा रहेगा, ते सिर्फ दो स्टेटां ले जही पॉब्लिकेशन त्यार कर सक दियां, क्योंके नाल नाल कॉमर्स मिनिस्ट्री वास्ते पूर्भी योरप दे सारे मेलियां वास्ते पॉब्लिकेशन होया होएगा, तो अनुदास देांगा, मैं क्या, चंगा, शामी तिन वजे हर्याना वालें दी मीटिंग होई, हस्पताल विच ही, मिश्रा दी मंजीदे द्वाले, अध्य कंटे विच सारा काम जिमें रंदा फेर के सिद्धा कार देता गया, किनना खर्च आएगा, हर्यान एस तारीख तक उननु मिलन गिया, सुनिया होया सी के अमरीका दे लोग इसे करके काम्याबने, क्योंके सारे फैसले बहुत छेती कर देने, हस्पताल दे उस कमरे विच कुझ-कुझ अमरीकन एफिशेंसी दा चौड़ा पया, प्रतिबावान सु योगता, जिदे विच लं जमेवारी नु कबूल करनो तरहिंदा नहीं, एक अजीब सुमेल जिस विच अपनी समरत्था दावी एहसास होवे ते जमेवारी दावी एहतमाद, एहो जहा लाजवाब बंदा सी एस के मिश्रा, अगले दन बागला ने दस्या के ज्यानी जी ने उतज्वीज मनजूर कर लाईए, मैं क्या, बाकी डीटेज दा फैसला करो, उन्हें क्या, ओधली इंडस्ट्री दे सेक्रेटेरीज दी ड्यूटी लाईए, सेक्रेटेरीनू बागला ने फोन कार देता ते अपने चप्रासी दे नाल मैंनू ओधे कमरे विच पेज देता, मैं उन्हों दस्या, के हर सुच्या, ये शायद सोच रहा है के बागला मेरा वाकफ है, जा शायद रिष्टेदार है, इन्हों पताई नहीं के मैं कल साड़े बारां वजे पहली वरियो दी शकल वेखिये ते आज दुझी वरी, मैं क्या, पर कदों को तक सारे आर्टिकल ते इश्तिहार मेंनू मिल ज वापस दिल्ली आ गई, हफते दे मगरों ही हर्याना दे डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रीज अफसरां दियां चिठियां आउनियां शुरू होगी या, ना आल उन्हों दे इलाके दे इश्तिहार, उन्हों जोडियां सरकारी चिठियां इस दे बारे चंडी गड़ों महाराश्ट्र दे चीफ मनिस्टर दिल्ली आये ता उन्हों दे प्रेस इंफ्रमेशन आफिसर ने फोन कीता, तुसा कोई चठि लिखी सी सीम साइब नू, वो डिस्कास करना चौन दे ने, मैं क्या, मैंनू बड़ा अफसो से परसी सिर्फ दो स्टेटां दे पब्लिकेशन् पंजाब ते हर्याणा दे, सो तो अड़ा कम हों नहीं कर सकांगे, इसे तरह मैं सूर वालयानू ना कीती, हर्याणा तो लगा तार आर्टिकल वी ते इश्तिहार वी पहुंच रहे सन, तरजमेयादा काम शुरू करवा देता गया सी, पर पंजाब तो कोई योग सग नहीं स पोन कर दी सा, ता पीए केंदा सी, वेखदा हां, फेर क्या देंदा सी, साब ता सीठते नहीं, महीना गुजर गया ता फेर चंडी गड़ गई, सेक्रेटेरी नू जाके मिली, उन्हें क्या, मैं ता इंडस्ट्रीज दे डारेक्टर नू क्या देता सी, तुसी जाके उन्हो मिल लवो, बहुत खेज आई, एक महीने विच सिरफ ए नई काम होया है कि अपने जिमेबारी अपने हेटले अफसर नू ट्रांसफर होई है, फर तो आनू दस्या है न, सितार्यां दी साजिश सी, सो इंडस्ट्रीज दे डारेक्टर दे दफ्तर पहुंची, पीए ने अपन पहुत खेज़गी विच कि किसे ने अपने पिए कोड़ों ए अखवादता होए कि मैं तनू मिलन लई त्यार नहीं, उस विले ठीक फैसला ए होना चाइदा सी कि जहनम विच जाओ तुसी सारे जाहल, ते सुस्त, ते फैसलेयां तो कन्नी बचाके निकलन वाले लोक, फकीर वापस चले जे दिली, पर नहीं, जे हर दुरुस्त फैसला दुरुस्त वक्त ते हो ही जावे, ता हादसा विचारा वक्त दी कोख विच ना मर जावे, जो तो हादसे ने जनम लेना होवे ता एहो जियां बेहूद गियां अजीब चैलेंज जाप दियांने, वंगार, ते बस टकरा जांदाए बंदा, जान बुझ के, पूरे होशो हवास विच, सो टकरा जानवाला तैश आ गया, वापस सेक्रेटेरियेट पहुंची, बागला कोल, उन्हें चाप याई, क्या, तुसी चिंता ना करो, सरकारी दफ्तर जु होए, फाइलां आहिस्ता आहिस्ता तु पीबी अजीत कार लगदाए दोवांदी आपस चे बंदी, नहीं, तैन्नू गोट बनाके किते आपो अपनी शत्रांज दी बाजीता नहीं खेड रहे, मेरे मन ने क्या, उन्हें टकरा जानवाली मेरी फित्रत दे नाल नाल मेरे अंदर दी कहानी कार्वी चुकन्नी हो गई इसी, मामला कीए, तैह तक पहुंचना चाहिदाए, एक फजूल चेही जिद के सारी गलदा अतापता समझ आणा चाहिदाए, पर सोच्या, चलो छुड़ो, मैं की लणा देना है विच्चों, वापस जामा दिल्ली, सो बागला कोल गई, क्या, मैं ते इस तरह कम नहीं कर सक दी, ना इं दर्वाजे दर्वाजे दस्तक दे सक दी या, मैगजीन चलों दी या, गाजरा ता वेच दी नहीं, के गली-गली हुका दिन दी फिरा, तै मैंनू लगदाए तो अड़ी सरकार नू इस पब्लिकेशन द लोड नहीं, सो तो अनू एही कैन आई या, के मैं वापस दिल्ली जा रही या, तुसी ये कम किसे होरकुड़ों करवाला ना, जा तो अड़ा अपना इड़ा वड़ा पब्लिसिटी डिपार्टमेंटे, स्टेट प्रेस से, जे हो जे पैंफलेट अगे चाप देओ, चापक जेगु विच मैनों एक चिठी दे देती, जिदे विच एही लिख्या सी के पंजाब सरकार लेई ए स्पेशल पब्लिकेशन असी बनाऊनी है, पर सारे आर्टिकल ते होर मेटेरियल ते इश्टिहार कौने कठे करेगा, बागला ने क्या, ओवराल जिम्मेवार डिरेक्टर इंडस्ट्रीज इए, वो तो अनू सारा मिटेरियल ते सारे आर्टिकल ते सारे इश्टिहार इकठे करके दे देंगे, पर मैं ता हुन चंडिगर नहीं आवांगी, कोई गल ने, मैं क्या देंगा उननू, वो तो अनू सब कुछ दिल्ली पुचा देंगे, शर्ता हे तै सनत नाल सी जा तिजारत नाल, दस हजार रुपए दा इश्टिहार इंडस्ट्रीज दा मैक मा इकठा करके सानू देवेगा, डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रीज इंस्पेक्टर अपने अपने इलाके विचो निर्यात होनवाडियां चीजां बारे जानकारी वी, ते इश्ट मैं एवाइदा कीता के 2 नवंबर नू, यानी मेला शुरू होन तो पहली शाम नू, 2000 कापियां पंजाब पैविलियन दे इंचार्ज मिस्टर कुट्टी दे हवाले कारदितियां जान गियां, सो चिठी दे के सारे वाइदे करके ते बागला कोलों तसली दे ए सारे इकरार चोले विच पा में दिल्ली मोडाई, पर इस तो मगरों दिना दे दिन बीद गए, हफ़ते भीतन लगए, पंजाब तो कोई युग सुग नहीं सी, पोन करां ता ओही एसास के किसे हनेरी सुरंग विच आवाजां दे रही हैं, चिठी पामा ता ओही एसास के रब नू, जा जा आसमान नू, जा बदला नू, जा हिमालया परबत नू चठी लिख रही हैं, एक बे नाम सुन मसान नू, जितों जवाब ता ओना ही नहीं, एक कंबली सी जड़ी ना गड़ों लेंदी सी, ना खेडा छट दी सी, तिन नवंबर नू 2000 कापियां पब्लिकेशन दियां ति जड़ार ना हुईयां, जे पब्लिकेशन ते नवंबर तक ना निकली, ता सरकारी तौर ते ए जुर्म सी, ओ लोक मेरी गिच्ची कोट सक्दे सन, कानून दे शिकंजे विच फसा के, नौबत मुकदमे तक ते हर जाने तक जा सक्दी सी, कुझ भी हो सक्दा सी, सो दोस्तों तो अड़ी एस अधीब दी गिच्ची विचारी चिड़ी वंगू पंजाब सरकार दी मुठ विच सी, चाहे ते कोट छड़े, चाहे ता उड़ा छड़े, सुथरेशा वंगू, ना ओ ए लिखती एकरार रद कर दे सन, ते ना ही एक कदम वी अगां तुर दे सन, हफ्तेयां प्रीतम नाल वापरे किस्से तक नहीं पहुंची के पंजाब सरकार नू पुराने कवियां बारे, ते सब तो पहला शाह हुसेन बारे, डॉक्यमेंटरी फिल्म बनौन दी पूरी योजना उना ने पंजाबी विच लिखके पंजाब सरकार नू पे जी, फिर कोई योग सु नहीं, बहुत सारे खताम अगरों जुआब आया, तो अड़ी योजना दी सा अनू समझनी लगी, अमरिता ने क्या, लिखी ता पंजाबी विची सी, ते मेरा ख्याल सी के तो अनू पंजाबी विची लिखी सी, पश्तो विच न लिखी नहीं सी, ते मेरा ख्याल है तो अड पंजाबी विच लिखी चिठी दी समझ नहीं आउंदी क्योंकि आर्टिकल वी अजे तक नहीं सन पॉंचे दे सिर्फ पांज हफते रह गए सन मेला शुरू होण विच ते हर आर्टिकल दा तिन्ना होर जबाना विच तर्जमावी होना सी मैं आखरी हिम्मत एकठी करके चंडी गड़ पहुंची बागला ने क्या आर्टिकलां दी जिम्मेवारी तें डिरेक्टर इन्फोमेशन नों दित्ती होई ये उन्नों मिल लवो डिरेक्टर इन्फोमेशन नाले मेरी पहली मुलाकात सी पर ओ बड़ी शायस्तगी नाल पेश आए मेरिया कहाणिया एक दोना पड़िया हो या सन उन्ना दस्या के एक अंग्रेजी दे बहुत वदिया अधीब ते अखबार नवीस दे ओ बड़े नजदी की रिष्टदार सन मैं सोचया शायद होन अकड़ा दी रुत खतम हो जावेगी पर नहीं एता सगों शुरू हो रही सी कैन लगे कमाले अज़े तक तो अनू ना आर्टिकल मिले ने ते ना इश्तियार कम किदा बनेगा असल विचे सारे हिंदू अफसर मैंनू पहली वरी ऐसास होया के बागला हिंदू सन इंडस्ट्रीज दे सेक्रेटरी सिख सन इंडस्ट्रीज डिरेक्टर हिंदू सन ते इंफर्मेशन दे डिरेक्टर सिख सन ते फेर क्यो होया? So what? एस हिंदू सिख दे वितकरेदा अहसास पहली वारी मेननू उना दे कमरे विच ही होया ते अगले दिन उना दे कमरे विच ही एस वितकरेदा पूरा ड्रामा वेखन्णू मिलिया खेर ओ मेरे So what? ते रता कू अखे होये पर फिर उना समझया दिली दी बेवकूफ औरते नहीं समझेगी कैन लगे? चुरण्जा सरकारी संस्थामा दे इश्टिहार ता मेरा दफेवारी रिलीज कर दा ए जे इंडस्ट्री जागे मैं क्या? मैं पेलो क्यों ना तो अ leftmost आ गई? कैन लगे? तो अडिक character, end जोगी कोई था है पंजाब सरकार दा ए पहला बंदा सी जिसनू ए चिंता होई सी मैं शुक्राने नल पिज गई मैं क्या मेरे नान के इत्थ ही ने चंडी गर्दी रेन वाले ने नहीं आये तासी सारे लहोरों आ पर मामा जी दिल्ली दे शोर्तों तांगा आगये सन नाले केंदे ने पंजाब दे पानी दा स्वाध हो रहे लहर दे पानी दा स्वाध ता मैंनू याद नहीं ओदो छोटी सा पर हुण लगदा है ठीक ही केंदे ने सो रेटायर होके उन्हाने इत्थ ही अपना कार बनाया है ठीक हे, तुसी जाके उथे अराम करो, ते कल जरूर आ जाना, मैं तो अनू उन्हा चुरंजा और्गिनाइजेशन्स दे पते भी दे दियांगा, ते अपनी चिठी दी कॉपी भी, तुसी भी उन्हानू चिठी पादे नी, रेट कार्ड पेज देना अगले दिन, जदो मैं उन्हान दे कम्रे दा परदा चुक के अंदर चाक्या ता, अठदास लोक उन्हान दे मेज दे द्वाले बेठे सन, ते ओ बड़े गुसे विच, ते जोश विच बोल रहे सन मैं पिछाँ परतन लगी था कैन लगे, आजाओ, तुसी भी आजाओ, दोँ चौँ मिन्टां वेची सारा मामला समझ आ गया मैंनू पगत सिंग दी सलाना याद मनाई जा रही सी, वर्सी वाले दिन जड़ा इश्तिहार सरकार वल्लों उखबारां विच छपना सी, ओस इश्तिहार दा रफ लेयाउट ओना दे मेज दे प्या सी, ते ओ उना लोका नू जड़ी असल विच पतरकार सन, बड़े गुसे विच द सरह सन के इस लेयाउट विच ओना ने पगत सिंग नू पग बनवाई सी, पर क्योंके इंफरमेशन मिनिस्टर हिंदू सी, ओ केंदा सी पग नहीं बज़ेगी, हैट पवेगा, माई गाड इस सरकार किस तरह चल दीए, मैं सुच्या, कह रहे सन, मैं था स्तीफा दे दियांग इस गालते, मैं था जहाद करांगा, पगत सिंग सिख सी, पग क्यों नहीं बननेगा, कंटा लांग गया, डेड कंटा लांग गया, मैं था सोच्या सी तिन वजे दी डीलक्स बासते वापस चली जावांगी, इथे ता मेरी गलवालते अनमुडंदे ही कोई असार नहीं सा न बाहर आ गई, सोच्या इनन दे पीए कोल जाके पुच्छां के चिठी चली गई है जा नहीं, जे चली गई होवे ता कापी ता लैनी है, ते नाले पते, ओदे कुण ही लैलन दी है, पीए दे कमरे विच वखरी मैफल लगी हो इसी, कल्चर डिपार्टमेंट दे एक जाने पछाने करता तरता ते दो-चार बंदे उथे होर बैठे सन, चापी रहे सन, पीए ने सब नाल मेरा त्वारफ करवाया, विच्चों एक कोई ज्यानी फलाना सिंग सी, शायद किसे उर्दू अखबार दा चंडिगड कॉर्सपोंडन सी, अपने नाल दी कुर्सी वाल इशा किता उन्ने, मैं आणवेख्या कर देता, पीए नाल गल करन लगी, ओ कैन लगा, चिठी डिक्टेट ता करवायी साने कल, पर पता नहीं एग्गों की होया, ओ ही दसन गे, बार निकल रही सा ता पंजाबी दा एक सो कॉल्ड कवी अंदर आर्या सी, पूरी हयाती विच्च ओ मैंनू सिर्फ एक वारी किदरे पहलों मिलया होया सी, शायद पंजाब उन्वस्टी दे किसे सैमिनार वेच, सिर्फ एक मिंट दा त्वारफ सी, सो मैं उन्नों नहीं पचान सकी, ओ बड़े तपाक नाल, जिसतरा निक्या हुन देया, मेरे नल गीटे खेड़ दा रहा हुव एस ड्रमाई तपाक दा, ते तू दी बेत कल्लफी दा की जवाब हो सकदाए, उस पल नहीं सुझया, जिन्नी कु ठंड ते लापरवाई मैं अपनी अवाज विच पर सकदी सांपर के क्या, आन जानदा है साब नहीं रख दी, कमरे दे अंदर बेठे सारे लोग इदर इवे कोड़, ओ भई यसी मी किसे डिरेक्टर तो काट नहीं या, पता नहीं ये उन्हें क्यों आख्या, जान सिर्फ फिकरे बाजी लेई ही शायद, मैं अच्छा फिर, कैके अगांत उर्पई, ओ रा मल के खड़ा सी, सो रा वला के सामने डिरेक्टर दे कमरे दे अंदर चली वापस आउन दा वक्त नहीं सी, सोचया कल चली जामांगी, अगले दिन स्वेरे पंजाब युनिवसिटी विच किसे नो मिलन गई, ओ कैन लगा, आज दे फलाने उर्दू अखबार विच बड़ी वाहयात खबर चपीए, स्तारा सेक्टर जाके ओ अखबार खरीद या, पह ओस आउरत ने पंजाब दे कुछ अफसरानों उल्लू बनायाए, ते उना कोलों लखां रुपयां दी ग्रांट, ते लखां रुपयां दे इश्तिहार एक पब्लिकेशन वास्ते लेल लेने, मैं ता दिल्ली आगई, हर्याने वाली पब्लिकेशन तियार करवानी सी, ते ब को किसके पास रहे, पंजाब के मिनिस्टर दिल्ली से आई हसीन औरत के लिए दिवाने हो रहे हैं, ये अजीत कौर कौन है, ते फेर अंग्रेजी दे एक हफ़तावार अखबार विच, ते नार चीफ मिनिस्टर ग्यानी जैल सिंग दी तस्वीर, यानि अजीत कौर ग्यानी जी दे दर्शन नहीं सन कीते होएं, क्योंके मशूर सी के ग्यानी जी कोई भी फैसला नहीं कर दे, मैं इही सोचया सी के अजेहे बंदेनू मिलके कानू अपनावी ते उन्हाद अवी वक्त जाया करना हैं, पर पंजाब दे पंजाबी ते उर्दू अखबारां तो तुर्क के उन्हादे नामा निगारां दे चंडीगड रहें दे दोस्तां दी राहीं, ए जड़ी चटपटी खबर इदर उदर छप रही सी, उदर ली ना किसे सचाई दी लोड सी, ना किसे तस्दीक दी ते ना किसे तर्क दी, एहुजे अखबार सिर्फ एथे नहीं छप दे, पच की दावा कर देने, लखां डॉलर हर जाना दे के अखबार जान चुड़ाओं देने, ए वक्री गल्ले के एस मुकदमे ते हर जाने दी बदालत जड़ी मुफ्त दी पब्लिसिटी हो जान दिये, एहुजे या अखबारां लई, ओ अल्ला दी देन हुन दिये, एशिया 72 मेला तेन नवंबर नू शुरू होना सी, 18 अक्तूबर नू पंजाब हाउस तो फोन आया के इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट दे एक अफसर थापर साहिब आये ने साडी पब्लिकेशनली सारा मैटर लेके, आके ले जाओ, सो पंजाब हाउस गई, थापर साहिब ने आर्टिक पाना विच तरजमा होके किस तरह चपेगा, ए तमे नू पता नहीं, ते जे मैं आखांके हून नहीं चप साकदा, ता तो आनू ए गल लेके देनी पवेगी, एनी छेती यसी भी अपना पब्लिसिटी मिटेरियल त्यार नहीं करवा साकदे हून, एस करके तो अडिकलों हर जाना वसूल करांगे, सो जी मैं आटर ले लिया, ते फिर चौदा दिन ते चौदा राता, ना मैं सुत्ती, ना मेरे दफ्तर दे किसे बंदे ने आराम कीता, ना प्रेस बंद हुई, चौदा दिन ते चौदा राता, जिस तरह भी तियां, उदा जे अर्नेस्ट हेमिंगव चश्मदीद गवा होंदा, ता Old Man and the Sea वरगे एक होर शाकार दी रचना हो जान दी, A Woman and the Publication, दो नवंबर नू राती दास वजे कापियां पचान, जिस वले पंजाब हाउस पॉंची ता पता लगा के पंजाब पैविलियन ही अजे त्यार नहीं सी होया, ते उस दे इंचार मगरों वखरा 15 नवंबर नू शायद ग्यानी जैल सिंग ने कीता, काली दे काम विच सारे खर्च दूने तीने हो गए, प्रेस दे ओवर टाइम, ट्रांसलेटरां दियां दूनियां फीसा, नस पज अपने वरकरां दे ओवर टाइम, ब्लॉक बनवान दे अर्जेंट चार् के जड़ा टीटा कारदा आर्ट पेपर पंजाब सरकार्तों मन्जूर करवाया होया सी, ओ अक्तूबर ते तीजे हफ़ते पूरी दिली दी मार्केट विच नहीं सी मिल रहा, कोई होर आर्ट पेपर ला दे, सारे सला दे रहे सन, पर जए ओ आर्ट पेपर नहीं मिल रहा, त जरूर उस्तों वदिया ही लगना चाहिदा है, एही सोच के इंपोर्टर्ड रशियन आर्ट पेपर खरीदिया दूने पा आते, पता सी के एस पब्लिकेशन विच रज के काटा पैरे आये, पर फसीदा फड़कन की, पब्लिकेशन छप गई, कापियां पुचा देतियां, तम बिल पेजे, हर्याने दे पैसे तच अटपट आउने शुरू हो गए, पर पंजाब तों कोई योग सुग नहीं सी, हफ्तेयां दे हफ्ते गुजर गए, किद्रों कोई बिल पास होके पैसे नहीं आए, बड़ी हरांसा के की हो गया, सो चंडीगड किसे दोस्ते जिम्मे लाया के पता करे, पता करके उन्हें फोन कीता के इंडस्ट्रीज डारेक्टर ने सब नुएक सर्कुलर पेज दिता है के इस पर्चे विच छपे किसे इश्तिहार दी कोई पेमेंट ना करो, क्योंके पर्चे नाल सरकार दा कोई चगड़ा हो गया है, चगड़ा? यानी? प जी, कौन सी फेरे अजीद को और जीनू लखा रुपए सरकारी खजाने दे लुटा दितते जे? ये भी हो सकता है के ग्यानी जीने वाक्याई कोई अखबार ना पड़ी होवे, एस करके, ते जां फेर स्यास्त विच कदे सिद्धा जवाब देना ही नहीं चाईदा, हर वार दू पंजाबी अखबारा ने अगले दिन चापया, कोई दो महिन्या मगरों, ते कोई वी रिमाइंडरा मगरों, इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट जिना ने दो हजार कापियां दे बारा हजार रुपए देने सन, दा खत आया के पेमेंट नहीं हो सकदी, क्योंके असा का कागज कटिया लायाए, कटिया कागज, वो ता इंपोर्टर्ड कागज सी, रूसी कागज, देसी आउट पेपर तू दूना मेंगा, पर वजीदा कौन साइब नू आखे, तू एउन नहीं ते एंज कर, फिर चिठियां दा एक लम्मा सिलसला शुरू होया, मैं हर वार दस दलीलां देके उननुए गल समझान दी के एक कागज ता वधिया कागज सी, वो किसे दलील दा जवाब ना दें दे, बस एही लिख दें दे के साधियां पिछलियां चिठियां, नंबर फलां-फलां, पढ़ो ते याद रखो के असी पैसे नहीं देांगे, क्योंके कागज क असर हो जावे, ये किस तरह हो सकदा सी, निक्या उन्देयां पड़ी होई लेलेते बगे आड़ वाली कहाणी याद आँ दी, तु मेरा पाणी क्यों गंदा कर रहाएं, फुजूर मैं ता निवान वाले पास से पाणी पी रहां, पाणी ता तो अड़े वल्लो मेरे वाल र उठा किता सी, ते बगे आड़ने लेले नू खालया, पर अजकल दे बगे आड़ा नू लेले खान लगया, इन्नी लम्मी चौडी बैस दी लोड नहीं पेंदी, तरक देन दी वी ते अपने जुल्म नू ठीक साबत करन दी वी लोड नहीं, जबाना रफतार दा ए, लम्मी बैस सांदा नहीं, दोसो सफे दी पब्लिकेशन ओवी चार जबाना विच कोई मुखाल नहीं सी, जिनने पैसे ओदेते खर्च होए मेरे कुल नहीं सान, ट्रांसलेशन करन वाले आनू नालो नाल ते ओवी दूनी तीनी, क्योंकि सारा मैटर ही देर नल पहुंचा सी, पेमे सियां दे किराए, कंपोजिटरां दे खाने ते दोद दे खर्चे, ताके ओ रात दिन कम कर दे रह सकन, कागस जित्तों खरीद्या सी उनकडों पेमेंट ली महीने दी मोलत मंगी सी, एही सोच के के पब्लिकेशन दे छप दे आं ही कम अजगम सरकारी पैसे ता आई जान गे, दस हजार सरकारी इश्तिहारां दे ते बारा हजार रुपए तिन हजार कापियां दे, पर पब्लिकेशन दिया कापियां दा कबजा लेंड मगरों, हुन इंडस्ट्रीज ने ए जड़ा हुकम जारी कर देता के पेमेंट रोक लई जावे, इनने क्यामत ता आदित्ती सी, हो कड़की वेड़े पुख्यां रह लिया, बच्चेयां दे ते अपने कपड़े गंड तुरुप के दिन कट ले, पर बार किसे कोल तू नहीं निकलन देता, किसे दे पैसे देन लगयां एक दिन दी वीटे ल नहीं पाई, शायद इसे करके हमेशा आसपास दे सब लोकानों ह किसे कोल नहीं कीती, पर बंदा किसे ठोस चीज नाल लड़ सकदा है, हवा नाल, जा हनेरे नाल, जा चक्खड नाल, जा लोकान दे एमक पुने नाल किस तरह लड़े, दिल्ली विच पंजाब दा एक पार्लिमेंट मेंबर सी, जिस दी काफी तांक सी, ग्यानी जी कई वारी ओदे कर ही आके रहीं दे हुन दे सन, कटो कट रोटी दा जुरूर ओदे कर खान दे सन, उन्हों फोन कीता, उन्हें क्या ठीक है, जनपत होटल दे कौफी बार विच आ जमांगा, पार्लिमेंट तो निकल के चार कू वजे, चार वजे जनपत पहुंची तां पंजाबी दे एक सप्ताहक अखपार दे एडिटर बैठे सन, ए ओस MP दे बड़े दोस्त सन, मिन्नू अंदर आओधिया वेख के उन्हा ने मिन्नू अपने टेबल ते साथ लिया, मैं क्या मैं ता किसे नू डीकना है, कैन लगे, तुसी जनू डीकना है, उससे नहीं मिन्नू के ले आए, ह आजकालता जो भी कोई तो आनू मिलेगा होभी फसेगा, ते फिर पिलिटिकल बंदेनू तो बहुत ही कन्नी बचाके चलना पेंदाए, तो आनू उन्हा दी रेपूटेशन दा ख्याल करना चाहिदाए, रेपूटेशन? यानि मैंनू मिलना लोना दी बदनामी होवेगी, ना डोब जावेगा, पग, या खुदा, लगगा जिसतरा मैं कोई डाकू होवा, जा हूनी मुझरम, जेलों पजी होई, ते मैंनू होन सिर्फ किसे गार विच, किसे जंगल विच, किसे गुफा विच रेना दरकार सी, बस, आर के मिलाप दे एडिटर रनबीर जी नू फोन कीता, रनबीर जी नाल साडा रिष्टा मेरे जनम दे आसपास ही किदरे शुरू होंदा है, मैंनू ओ कुछड चुक के टॉफी लेदें दे होंदे सन, दार जी कुणों चोरी, ए मैंनू अजेता की याद है, उन्होंनू मैं सारी गल सुनाई, सुनके ओ सिर्फ हहरान ही नही होए बेहद घुसा आया उन्हानू, मुन्ना तुमेनू पहलों के उन्हा दस्या, मैं तक खल खिच दे हैंना सारे आदी, ते मेरा ख्याल है मेरे प्राने मिलाप दी पंजाबी एडिशन विच भी, उन्हा शरम नाल अख्खा नीनिया पा लेई या, खेर तु फिकर ना कर, म समने करनवाली गाल नहीं, तुसी एंज करना, परसों दुपैरे मेरे दफ्तर आजना जरा, सो दो दिना मगरों ग्यानी जी जदो रनबीर जी दे दफ्तर आये, रनबीर जी ने मेरे वाला हाथ करके पुच्या, एस बीबी नू जान देओ, उमेनू पहली वारी वेख रहे स सो कैन लगे, नहीं, तो अनु पताये मेरे निक्की पैन, मेरे चाचा जी दी ती, पंजाबी दी बहुत वड़ी अधीबे, एदा ना आये अजीत कौर, ग्यानी जी दे चेरे ते एस गुम नाम ना ने कुछ वी रिजिस्टर नहीं किता, ग्यानी जी पंजाबी दार ओला प ग्यानी जी चुपसन, निमा निमा मुस्कुरा के अपनी चिजक्छ पांदे होए, तो अनु पताये, तो अडी सरकार ने एस मेरी बीबी पे अनल तका कीताये, ते फेर रणबीर जी ने अनु सारी गाल सुनाई, कागस विखाये, पब्लिकेशन दी कौपी विखायी, युन कि दरे पड़या सी के सब तो वदिया पालिटीशन ओ हुंदाये जड़ा चेरे ते ना कोई जजबा आउन देवे ना उतेजना, बिलकुल ठंडा यह रवे, हर हाल विच, बर्फ दी सिल्वांग, मैं ग्यानी जी दे चेरे वल तक रही सां, के सारे कागस वेख के ते सारी ग कीर नहीं पई, रंबीर जी नू उनना ने ही क्या, वापस चंडी गड़ जाके एक एस ठीक करवा दियांगा, चिंता ना करो, ते मैं सच मुझ चिंता करनी बंद कर देती, ए बहुत मगरों समझ आई के पलिटिकल बंदा, जदों चिंता ना करन दी सला देवे, उदा कोई लम्मा चोड़ा मतलब नहीं होंता, महीने आदे महीने गुजर गए, साल, दो साल, ना पैसे आए, ना किसे चिठी दा जवाब आया, फेर एक वड़े अंग्रेजी एखपार दा पंजाब दा कॉर्रस्पॉंडंट एक दिन मेरे कुल आया, सुने आए पंजाब सरकार ने त मैं इस किसे नू चार पांजवानी दोहरा आके तांगा गई होई सा, जदों वी मैं किसे कोली दी गल करन लगदी मैंनू चेखवदी ओ कहानी यादा आजान दी के एक सिद्धा साधा पेंडू, खुश रणा, वंजली वजान वाला ते पैलियां वान वाला सिद बदरा ते कोडा तुर्या जा रहा आसी, रवा रवी मटक चाले, ताहिए उन्हें वेख्या के कच्चे रादी तूर वेच एक वावा सोना लाल फीता प्यासी, कोडीनू टिचकार मार के उन्हें रोक लिया, इन्ना सोना फीता एकुछ बन्न देका मावेगा, सोच के उन्हें उन् कियां फुमनियां उन्हों गुट द्वाले वावा सूनियां लगियां। मंडी पहुंचिया, कंकवेची, पैसे खरे करके जदू बोजे विच पाई ता उन्हों लगा उन्हों पूरे मुल्क दा बादशासी। दो-चार साथिया नाल मिलके चाप आनी पीन लगा के एक आदमी उद्रों लंगिया ते अचानक खड़ो गया, उदे गुट वाल कूर के विखन लग पया। तुए फीता कितो ले आए? उन्हें रोब नाल पुछिया, ये ते राविच प्यासी मैं चुक के गुटते बान ले आए? सिद्धे पेंडू ने मुस्करा के जवाब देता, राविच प्यासी है? मैं इन्हें चरदा अपनी वासनी दे चोर नू प्या लब ना, ए फीता उसे ही वासनी दाए, तू पैसे कड़ के बटवा ता किदरे सुट देता होना है, ते फीता गोटते लमकाई फिर सी ते इन्नू, उन्ने उन्नू गलमेओं आ फड़िया, प्रावा सौर अब दी ए फीता मेनू कटेच बे आलब बाए, मैं ते तन्नू पेली वरी हुने वेख्या, मैं कितो लेलेनी सी तेरी वासनी? सिद्धा पेंडू हुन वाके कबरा आ गया सी, मैं तेरी तलाशी लवां कदे किसे नाल निमाना जया, चू उठवी नई सी बुल्या, किसे दे पैसे चुरा लवे हो, ये ते कदे होई नई सी सकदा, पर ओ तपदियां अख्खां ते खूनी कूरी वाला बंदा, कुझ वे सुनननू ते आर नई सी, मैं ता तलाशी लवांगा, तलाशी दे ना नाल उस पेंडूनू लगगा जमें परे चुराये विचो दे कपड़े लाई जा रहे होण, केडीन मोशी सी, पर की चारा सी, डाड़े दा सत्ती वी ही सो, उस डाड़े बंदे ने उधियां जेबा विचो रुपए काडले, जना आवे पैसे ता मेरे ने, मैं हुने अपनी कणक वेच के वट्टे ने, किते वेची ये तु कणक, सो ओस शाहुकार कुलों पुछ के पैसे गिने गए, उन्ने ही पैसे सन, जिनने उन्ने उन्नों कणक दे दित्ते सन, पर ए फीता मेरी ही वासुनी दाए, ओ बंदा कई जान्दा सी, जि मैं ते राविच दिगा प्या चुक क्या होँए? बजार दे लोक उस डड़े बंदेनू संजा रहे सन, फैर गल क्योंके पुले खे विच पैगई सी, उन्ने पेंडूनू छाड़ देता, पर उस पेंडूनू लगगा सारे बजार दे सारे लोकां दी नजर उसे वल ही सी, उन्नों बड़ी कोफ्त होई, उन्नो लगा ओता कक्खों होडा हो गया होया सी, उन्ने अपने दोस्तानों मुड के सारी कहानी सुनाई, मैं था तुरेया होंदा सा, राविच मिट्टी उत्ते फीता प्या सी, लाल सी, इसे करके मेनू दिस पया, मैं सुचया, ओ उन्दी पाई, जी प्याना, उदास, कार परताया कार पॉंच के उन्ने अपनी वोटी नू सारी गल सुनाई, रोटी दी पुख मर गई सी, नींदर भी नई सी आई, स्वेरे उठके उन्ने कोडी नू अपने गड़े अगे जोया ते मंडी वाल तुर्पया, कल्ले कल्ले दुकान दार कोल जाके ओ गल सुनान लगदा, ओ ओ लोग सुन दे, हूँ हां कर दे, केंदे, सानू तप पता आए, तू पला किस तरा किसे दी चोरी कार सकदा साएं, वो ते उन्नों भी पलेखाई लगा सी के, लाल फिता अजे वियो दे कोल सी, ओ लोगदा नू विखान दा ते मोड सारी गल सुनान दा, मैं ते मूत या अंत सा, ए फिता, अगले दिन फेर ओ मंडी गया, सारा दिन लोगदा नू फिते दी गल सुनान दा रहा, अगले दिन फेर, लोगदा नू पागल समझन लग पै, जो जो लोग ओदे तो करनी कत्रान दे, जा एक दुजे वाल तक के मुस्करान दे, ओ एही समझ दा, के लोगदा ओदे ते चोर होन दा शक कर रहे ने। ए फीता ता ते एक दिन उत्थे मंडी दे बाजार विच ही ओ फीता हाथ विच भड़के मर गया। मैं टालन दी कोशिश कीती पर उस बज़र्ग कॉर्रस्पॉंडनें क्या। मैं सिर्फ इस करके पुछ रहे हैं कि ए पैसे तो अड़े मैं कड़वा सकना। पर तुसी मैंनू जान दे नहीं, बुझ दे नहीं, एक अश्ट क्यों करोगे मेरे लिए। बिना मतलब तो कोई भी कवे मैं तेरा एक काम कर देना मैंनू शक होन लगदाए। जिन्दगी ने यही सिखाया आए। कैन लगए। मैं रटायर हो रहे हैं चौँ पंजामीन्या विच। जे एन्नेचिर विच कोई काम अपने रसूख नाल निकलवा सकदा हुमा। मेरा मतलब ए रटायर्मेंट तो मगरों पैसें दी कुडिक्की विच फसन तो पहलों जे दो-चार पैसे तो आडे लेवी बनवा देत्ते जान ते अपने लेवी। हुण मैन्नू इत बार आ गया। आता गाल होई ना विहारी गल। मेरा छत्ती हजार रुपया फस्या होया ये पंजाब सरकार कोड। सारे कागजां दी फाइल बनवा देन दी यां। कडवालो ते अपनी फीस तसो। वी परसेंट निम्मा जया मुस्करा के कैन लगे। गुसा आया। बड़ा तिखा। ये वी जिसतरा किसली ग्यानी जी कुड़ों कोई परमिट जां कोई कोटा मंजूर करवा रहे होण। जिदे विच दोसो परसेंट ब्लैक हुंदी होवे ते विच्चों वी परसेंट। पर मर्दा बंदा ऑक्सिजन दे पैसेंदी गिंती करन लगेगा ता मरे गई। मरी होई फाइल किद्रों जिन्दा करनी पवेगी जां ते बंदा उखली विच सिर्द देवे ना ते जे दे देवे ते फिर सटा ना गिने। सो पंचसो रुपया हाजर कार देता ते अपने आप ते हजार लानत पे जी। मुख्तसर गल ए कितिन हजार रुपया खर्च करन मगरों फाइल लब पई। सब एही केंदे के एना पैसे आ लई ता फेर नवे बजट दी जाज़त लणी पवेगी वगेरा वगेरा सो जी किस्सा मुख्तसर ए के छती हजार रुपया अजे तक वक्वक मैक में दे वान विच खटमला वांगू फस्या पे आए एस छती हजार विच ओस कॉर्सपॉंडनेट नू दिता तिन हजार जमा कार लवो ते नौ वरियां विच पे जे हजारा रिमाइंडर ते रिजिस्ट्रियां ते मैगजीन दियां छपियां कापियां दे पारसल क्योंकि पराणी कापी ते पराणा बिल हर साल हर मैक मागवा दें दाए ते दफ्तर दे बंदे आंदे चंडी गड़ दे चकर इना सारे आदा वी चार कु हजार जोड लिया जावे ता तान मुड किड के तरताली हजार ते टुट दिये हजारां दा एक काटा खान वाली उही अजीद कारे जिदे बारे उन्नी दिनी अखबारां वीच खबरां चपियां सन ए अजीद कार कौने लखा रुपए इने पंजाब सरकार कुड़ों लुट लेने एही ए बई एही ए अजीद कार मिलो गयो नू एसी अजीद कार दी स्वैजीवनी खाना बदोश्दा चौथा अध्याए हादस्यां दा हुजूम अजेहा होर कॉंटेंट सोनन वासते एस चैनल नू सब्सक्राइब कार लेना लाइक, कॉमेंट ते शेर जरूर कर देना